नमस्कार, पुनः स्वागत और अभिनंदन आपके अपने चैनल Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला, कक्षा आठ की हिंदी की पुस्तक प्रज्ञा की अनिवार्य संस्कृत का अष्टमः पाठ अर्थात आठवां पाठ कुंभ मेला को लेकर उपस्थित हूँ। सबसे पहले इसका वाचन, अनुवाद और संपूर्ण अभ्यास कर एक साथ देखते हुए चलेंगे। अस्माकं प्रदेशस्य, हमारे प्रदेश के मध्य दक्षिण भागे, मध्य दक्षिण भाग में अति प्राचीनम, अत्यधिक प्राचीन प्रयाग नगरम, प्रयाग नगर स्थितम अस्ति, स्थित है। हमारे प्रदेश के मध्य दक्षिण भाग में अत्यधिक प्राचीन प्रयाग नगर स्थित है। यशोत्तरः गंगः, जिसके उत्तर में गंगः, दक्षिणतः यमुनः और दक्षिण में यमुनः च नद्यो प्रवहतः, नदी बहती है। जिसके उत्तर में गंगा और दक्षिण में यमुना नदी बहती है। तत्र सरस्वत्याः नद्याः अपि, जहाँ सरस्वती नदी भी काचित अदृश्य धारा वहती थी, जहाँ वहाँ सरस्वती नदी भी किसी अदृश्य धारा के रूप में है। पुराणेषु वर्णितम, पुराणों में इस प्रकार वर्णित है। तस्य नगरस्य प्राच्यम दिशि, उस नगर के पूर्व दिशा में तिसृणामपि नदीनां भवति, तीन नदियां हैं। कश्चिद शोभनम संगमः, कितना सुंदर संगम दिखाती हैं। अतः तत् स्थानम त्रिवेणी, त्रिवेणी संगमः इति नाम्नापि सर्वत्र प्रसिद्धम अस्ति, इसलिए वह स्थान त्रिवेणी इस नाम से प्रसिद्ध है। यतो हि तत्र तिस्रः वेण्यः नदीधारः परस्परं मिलित्वा एकी भवन्ति, वहाँ तीन धाराएं मिलकर परस्पर एक हो जाती हैं। तस्याः एव त्रिवेण्याः संगम तटे, उसी त्रिवेणी संगम तट पर प्रति द्वादश वर्षम कुंभ मेला लगति, प्रत्येक बारह वर्ष में कुंभ मेला लगता है। अस्ति श्रीमद्भागवत आदि महापुराणेषु समुद्र मंथनस्य प्रसिद्धा कथा वर्णिता। श्रीमद्भागवत महापुराण में समुद्र मंथन की प्रसिद्ध कथा वर्णित है। पूर्वं सतयुगे देवाः दानवाश्च मिलित्वा समुद्रस्य अमंथन, पहले सतयुग में देवताओं और दानवों ने मिलकर समुद्र को मथा था। तेषु सुवर्णकुंभम हस्तयोः धृत्वा, उनमें से स्वर्ण कलश हाथ में धारण किए हुए उत्पन्नः धन्वंतरि अप एकम रत्नम आसीत्, उनमें स्वर्ण कलश हाथ में धारण करके धन्वंतरी धन के रूप में उत्पन्न हुए थे। तस्य कनक कुंभे अमृतम आसीत्, उस सुवर्ण कलश में अमृत था। श्री विष्णुः आज्ञा, विष्णु की आज्ञा से तस्य वाहनम गरुणः तम अमृत कुंभम अहरत, श्री विष्णु की आज्ञा से उनका वाहन गरुड़ उस अमृत कलश को हर कर ले गया। ततः दानवाः अमृतम पातुम तम अन्वधावन। फिर दानव उस अमृत को प्राप्त करने के लिए उसके पीछे दौड़े। अनुगच्छतः तान दानवान परावर्तितुं गरुणः तैः सह चतुर्षु स्थानेषु युद्धम अकरोत्। उनके द्वारा पीछा किए जाते हुए दानवों को लौटाने के लिए गरुड़ ने उसके साथ चार स्थानों पर युद्ध किया। युद्धे हस्त धृतात् तस्मात् अमृत कुंभात् किंचित अमृतम चतुर्षु स्थानेषु अपतत्। उस युद्ध में हाथ में धारण किया हुआ उस अमृत कलश के कुछ अमृत जल चार स्थान पर गिर गया। अतः तेषु चतुर्षु स्थानेषु अमृतम प्राप्तुं जनाः कुंभ मेलाम् आयोजयन्ति। अतः उन चारों स्थानों में अमृत प्राप्त करने के लिए कुंभ मेला का आयोजन करते हैं। तानि चत्वारि स्थानानि, उन चार स्थानों में हरिद्वारम प्रयागः नासिकम उज्जैनम चेति सन्ति। उन चार स्थानों में हरिद्वार, प्रयाग, नासिक, उज्जैन ये स्थान हैं। प्रयागे त्रिवेणी तटे जनाः, प्रयाग में त्रिवेणी तट पर लोग माघ मासे मकर गते रवे एक मासस्य कल्पवासम कर्तुम। प्रयाग में त्रिवेणी के तट पर लोग माघ के महीने में मकर संक्रांति में एक मास का कल्पवास करते हैं। लोग प्रत्येक वर्ष आते हैं, तथापि प्रति द्वादश वर्षम कुंभ पर्व प्रति षट् वर्षम च अर्ध कुंभ पर्व इति नामना प्रथितः कुंभ मेला प्रचलित। फिर भी प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात कुंभ पर्व और प्रति छह वर्ष पर अर्ध कुंभ का पर्व इस नाम से प्रसिद्ध कुंभ मेला लगता है। अस्यां मेलायां पर्वणि पर्वणि लक्षाधिकाः जना आगच्छन्ति। इस मेले के हर पर्व में लाखों की संख्या में लोग आते हैं। तेषु उनमें श्रद्धालवः गृहस्थाः साधवः यतयः सन्यासिनश्च सहस्राधिकाः एकमासं निवसन्ति। उनमें श्रद्धालु, गृहस्थ, साधु, संन्यासी हजारों की संख्या में एक महीने निवास करते हैं। एतेषां सर्वेषां जनानाम् आवासार्थं शासनं सर्वविधां सार्वजनिक सुविधां प्रददाति। इन सभी लोगों के आवास के लिए शासन सर्व प्रकार के सार्वजनिक सुविधा देता है। मेलायां व्यवस्थै शासने एक पृथक विभागः एव स्थापितः। मेले की व्यवस्था में शासन में एक पृथक से विभाग स्थापित कर दिया है।
अतः अत्र सत्यपि जनसम्मर्देः काप्यसुविधा असुरक्षा वा न भवति। इसलिए यहाँ पर वास्तव में जन समुदाय को कोई भी असुविधा एवं असुरक्षा नहीं होती। इमां विश्वस्य प्रमुखां कुंभमेलां द्रष्टुं सर्वैः जनैः आगन्तव्यम्। इसलिए इस विश्व के प्रमुख कुंभ मेला को देखने के लिए सभी लोगों को आना चाहिए।
मृत धारा विलुप्त धारा दिश दिशा में आमथन मंथन किए धृत्वा धारण कर कनक कुंभे सोने के कलश में परावर्तितुम लौटाने के लिए मकरगते मकर राशि पर स्थित होने पर कल्पवासम संगम क्षेत्र में ही नियम नियम पूर्वक रहने का संकल्प लेकर निवास करना प्रथिता प्रसिद्ध सत्यपि होने पर भी जनसंवर्धे लोगों की भीड़। उच्चारण करें। मध्य दक्षिण भागे यशोत्तरः सरस्वत्याः परावर्तयितुं सहस्राधिकाः प्रति द्वादश वर्षम। एक पद में उत्तर दें। संगम तटे प्रति द्वादश वर्षम कालगति। सुवर्ण कुंभम हस्तयोः धृत्वा कः उत्पन्नः? कनक कुंभे किम् आसीत्? कल्पवासं कर्तुं जनाः कस्मिन् मासे आगच्छन्ति? उत्तर दें। समुद्र मंथनस्य प्रसिद्धा कथा कुत्र वर्णिता? सत्ययुगे के मिलित्वा समुद्रम् अमंथन। त्रिवेणी तटे जनाः कदा कल्पवासं कर्तुम् आगच्छन्ति? का द्रष्टुं सर्वैः जनैः प्रयागे आगन्तव्यम्? पदों का संधि विच्छेद करें तो यहाँ कर दिया गया, उसके आधार पर आप कर लें। रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करें तो यहाँ पर आपको प्रश्न निर्माण करना है, वो कर लें। संस्कृत में अनुवाद करें। नगर के पूर्व दिशा में नदियों का संगम है। देवों और दानवों ने मिलकर समुद्र मथा। भारत के चार स्थानों पर अमृत की बूंदें पड़ी। प्रत्येक बारह वर्ष पर कुंभ मेला लगता है।